Hi friends, welcome है हमारे GS India YouTube channels पर। ये शॉर्ट नंबर हमारा 27 है, टॉपिक है आज का हमारा जो NHM exams में पूछे गए सॉल्व क्वेश्चन है, ठीक है। जितने भी शॉर्ट वीडियो आते हैं हम इन्हीं में क्या करते हैं, क्विक रिविजन्स करते हैं और फाइव क्वेश्चन लेते हैं। कितने? पाँच क्वेश्चन लेते हैं और उन क्वेश्चनों का रिविजन्स करते हैं जो एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन ऑल स्टेट के जितने भी नर्सिंग एग्जाम्स होते हैं सभी के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होंगे। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जैसे कि ऑल स्टेट के C H O exams, A N M, G N M, staff nurse के एग्जाम्स, बी एस सी नर्सिंग के, पोस्ट बी एस सी नर्सिंग के जो एंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं इसके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। और C H O exams, M P S W, B F H S exams के लिए, ई एस आई सी नर्सिंग के लिए, AIIMS nursing, P G I nursing, C R P F nursing, army nursing के जो एंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं, ऑल स्टेट के एन एच एम के द्वारा जितने भी एग्जाम्स हेल्ड किए जाते हैं या इसके अलावा अदर भी कमीशन के द्वारा एग्जाम्स हेल्ड किए जाते हैं, ठीक है, तो उनके लिए भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि क्वेश्चन सभी में सेम रहते हैं। और ये देख सकते हैं किस प्रकार से एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और सभी पूछे गए क्वेश्चन लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या होगा राइट आंसर। अगर आंसर आया करें तो जरूर बताया करें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हड्डियों का घनत्व कम होने की स्थिति क्या कहलाती? What is the condition of low bone density called? According to option you have to select the right answer. क्या है इसका राइट आंसर? हड्डियों का घनत्व कम होने की जो स्थिति होती है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ऑस्टियोपोरोसिस कहलाती है। क्या ऑस्टियोपोरोसिस कहलाती है? जब भी आपकी जो बोन होती है, हड्डी होती है, इसका जो डेंसिटी कम हो जाता है, डेंसिटी का मतलब होता है घनापन कम हो जाता है, घनत्व कम हो जाता है, ठीक है, तो इसको ऑस्टियोपोरोसिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऑस्टियोपोरोसिस कहा जाता है। और जब घनत्व कम हो जाता है तो आपकी हड्डियाँ ईजिली ब्रोकन हो सकती हैं, ईजिली टूट सकती हैं। तो इसके लिए जो जिम्मेदार तत्व होता है, जो खनिज होता है, वो कैल्शियम होता है। कौन सा होता है? कैल्शियम प्लस फास्फोरस होता है, लेकिन अहम रोल कैल्शियम प्ले करता है, ठीक है। कैल्शियम फास्फोरस दोनों प्ले करते हैं वाइटल रोल, बट लेकिन कैल्शियम ज़्यादा होता है, लेकिन आपको ध्यान रखना है दोनों, कैल्शियम और फास्फोरस दोनों। और इसके अलावा अब बात करते हैं विटामिन डी काफ़ी अहम रोल प्ले करता है ऑस्टियोपोरोसिस में। क्यों प्ले करता है? इसका कारण एक ये है कि अगर आपकी बॉडी में विटामिन डी नहीं होगा पर्याप्त मात्रा में, या आप विटामिन डी पर्याप्त मात्रा में नहीं लेते, तो कैल्शियम और फास्फोरस को जो अवशोषण है, मतलब एब्जॉर्प्शन है, वो आसानी से नहीं हो पाएगा, ठीक है। कैल्शियम और फास्फोरस का जो अवशोषण है, इसी की वजह से हड्डियां आपकी मजबूत होती हैं, मतलब डेंसिटी बढ़ता है और हड्डियां मजबूत होती हैं। और विटामिन डी भी आपकी हड्डियों के लिए अहम रोल प्ले करता है, इससे भी हड-, आपकी हड्डियां मजबूत होती हैं, ठीक है। और ये कैल्शियम और फास्फोरस के अवशोषण मतलब एब्जॉर्प्शन के लिए काफ़ी ज़रूरी है, ठीक है। विटामिन डी तभी आपके अंदर जो कमी होगी ऑस्टियोपोरोसिस की तभी दूर हो पाएगी। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे आप। और ऑस्टियोपोरोसिस का पता लगाने के लिए ना बीएमडी टेस्ट किया जाता है। कौन सा टेस्ट होता है? बीएमडी। इसका मतलब होता है बी फॉर होता है bone, M for mineral, D for density, bone mineral density, ये टेस्ट किया जाता है। इसका मतलब जो, अ, जो भी बोन्स में आपके मिनरल्स मतलब जैसे कि कैल्शियम और फास्फोरस हो गए, इनकी स्थिति का पता लगाया जाता है कि इनका घनत्वपन कितना है या घनापन कितना है। और अगर घनत्वपन कम होता है बोन का तो आपकी जो बोन होती है ईजिली टूट सकती है। ओके, उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे आप।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर टू, पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या होगा राइट आंसर। दवा अवशोषण का स्तर सर्वाधिक तीव्र किस भाग में होता है? In which part is the level of drugs absorption most rapidly? क्या होगा इसका राइट आंसर? कमेंट कर सकते हैं जो भी आपको राइट आंसर लग रहा हो। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत में दवा का जो अवशोषण का स्तर जो सर्वाधिक तीव्र होता है तो वो बॉडी के किस ऑर्गन में होता है या किस भाग में होता है? वो छोटी आंत या स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़ें फिर आंसर बताएं। मानव शरीर में ब्रोंकस की कुल संख्या कितनी होती है? What is the total number of bronchus in human body? क्या है इसका राइट आंसर? बता सकते हैं राइट आंसर अगर आए तो ज़रूर बताएं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है टू होती है। कितनी होती है? दो होती है। आपके शरीर में जो ब्रोंकस की कुल संख्या होती है वो दो होती है। आप समझ लेते हैं ब्रोंकस क्या होते हैं, ठीक है। ब्रोंकस ये आपके फेफड़े हैं, ठीक है। ये क्या है? दोनों तरफ के लेफ्ट राइट फेफड़े हैं। तो ये जो नेक वाला पार्ट होता है ना, गर्दन वाला पार्ट होता है, ठीक है। गर्दन वाले पार्ट के बाद क्या होता है, नेक, ये ट्रैकी स्टार्ट होता है। क्या? ट्रैकी। ट्रैकी क्या होता है? दो भागों में टूट जाता है, दो भागों में टूट जाता है। तो ये वाला जो राइट वाला होता है ये ज़्यादा बड़ा होता है ब्रोंकस, ये वाला छोटा होता है। इसका मतलब ये फेफड़ों के अंदर एक, एक ट्यूब नुमा जाता है जिसके, जिसके सहारे ये पूरा फेफड़ा सधा होता है, ठीक है, जिसके सहारे ये पूरा फेफड़ा सधा होता है या जिसका, जिससे फेफड़ों का कनेक्शन होता है। तो ये एक नेक वाला पार्ट होता है, गर्दन वाला, ठीक है, गर्दन वाला। और इसके बाद एक, एक ट्यूब नुमा होता है, ये हड्डी नुमा, इसे कहा जाता है ट्रैकी, ठीक है, इसे ट्रैकी कहा जाता है। ट्रैकी दो भागों में डिवाइड हो जाता है जो फेफड़ों में फैल जाता है इस तरह, ठीक है, ऐसे करके फेफड़ों को जकड़ लेता है। तो ये मोटा वाला जो पार्ट होता है, एक ये इधर का, ये वाला बड़ा होता है राइट वाला, और ये वाला छोटा होता है, ठीक है। तो इनको ब्रोंकी कहा जाता है इनको। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। ये जो मोटे मोटे दिख रहे हैं ना आपको, जिनके सहारे ये फेफड़े फंसे हुए हैं, ठीक है, इसी को ब्रोंकी कहा जाता है। ये होते कितने, एक ये हो गया और एक ये हो गया, तो मतलब एक एक दो हो गए। कितने हो गए? दो। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ओके, अब यहाँ पर देख सकते हैं एक दो पॉइंट मेंशन है, इन्हें समझ लेते हैं। Trachea divide into two main bronchi. Trachea के बारे में बता रहा हूँ मैं, देखिए यही फेफड़े थे ये ना, ठीक है, ये ट्रैकी वाला पार्ट था, ये दो उसमें टूट जाता है, दो उसमें ऐसे करके देखा होगा आपने कई बार, जो फेफड़ों का लंग्स का जो पिक्चर्स या इमेज देखी होगी इस तरह होती है। ओके, ये एक ये ट्रैकी, एक ये ब्रोंकस होता है, एक ये होता है। Two primary bronchus are located inside the lung. ये इनसाइड द लंग मतलब ये जो लंग होता है, ये तो दिखाने को दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है, ये लंग के अंदर फैले होते हैं। किसके? लंग के अंदर। उम्मीद करते हो समझ गए होंगे। यहाँ पर लिखा है राइट जो ब्रोंकस होता है ये स्लाइटली लार्जर होता है, थोड़ा सा बड़ा होता है। जैसे कि मैंने अभी बताया, जब ट्रैकी दो उसमें टूटेगा तो ये एक इधर वाला आता है, ये छोटा होता है, ठीक है, राइट वाला बड़ा होता है। जब भी आप इसे वैसे हमारी तरफ से देखा जाएगा तो राइट ये वाला होगा, जिस अगर पोजीशन पे बात करेंगे तो राइट, आपको ये समझना है राइट वाला बड़ा होगा। जब भी अगर आप इमेज को थोड़ा घुमाएंगे या आप, आ, आप पीट करके इस तरह फेस करके देखेंगे तो राइट वाला आपको ये राइट हो जाएगा, ठीक है, आपका राइट ये हो जाएगा, लेकिन हमारे हिसाब से राइट ये होगा, क्योंकि जो हमारी पोजीशन होगी वही राइट मानेंगे। तो आप राइट वाला ध्यान रखना है कि राइट वाला ब्रोंकी बड़ा होता है और लेफ्ट वाला छोटा होता है। ओके, उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे ब्रोंकी किसे कहते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फोर पढ़ें फिर आंसर बताएं। नर्सिंग एक आदर्श व्यवसाय होता है, यह कथन किसके द्वारा दिया गया है? Nursing is a ideal profession, this statement has been given by. क्या है राइट आंसर इसका? कमेंट करें जो भी राइट आंसर हो इसका। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है ICN। Nursing is an ideal profession, nursing एक आदर्श व्यवसाय होता है, ये आईसीएन के द्वारा कहा गया है। आईसीएन का मतलब होता है इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सेज। क्या होता है? International council of nurses. ये जो भी केयर टेकिंग की जाती है नर्सों के द्वारा हर एक देश में, ठीक है, मोस्टली मोस्टली जो आईसीएन के जो सदस्य देश हैं वो 130 से ज़्यादा हैं, ठीक है। तो इनमें जो भी इनको मेडिकेशन प्रोवाइड की जाती है, केयर टेकिंग, ठीक है, उसी के बारे में निगरानी रखती है। उम्मीद करता हूँ समझे होंगे आप थोड़ा बहुत। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़ें फिर आंसर बताएं। ये लिखा है मृत, सॉरी मृत लिख गया है पर मृत लिखा जाएगा इस तरह, मृत। ओके, मृत त्वचा को साफ करने हेतु तो कौन सा सोल्यूशन होता है? Okay, what is the solution to clean the dead skin. बाकी सही है इंग्लिश ट्रांसलेशन, हिंदी भी सही मान सकते हैं आप। ओके, मृत त्वचा को साफ करने के लिए कौन सा सोल्यूशन या विलयन का उपयोग किया जाता है? कमेंट करें आंसर जो भी आपको लग रहा हो। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, पराक्साइड का यूज किया जाता है। क्या? पराक्साइड का। मान लो कि यहाँ पर पराक्साइड मेंशन है, हो सकता है हाइड्रोजन पराक्साइड लिख दिया जाए। क्या? हाइड्रोजन पराक्साइड। तो अब भी आपको घबराना नहीं है, ठीक है, ध्यान रखना है कि ये हाइड्रोजन पराक्साइड हो सकता है, ठीक है। तो पराक्साइड का मतलब हाइड्रोजन पराक्साइड। अगर फार्मूले की बात करें तो इसका फार्मूला होता है एच टू ओ टू। क्या होता है? एच टू ओ टू। इसी को हाइड्रोजन पराक्साइड पढ़ा जाता है। उम्मीद करते हैं समझे होंगे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अब यहाँ पर एक दो पॉइंट मेंशन है, इन्हें समझ लेते हैं। अब बीटा हाइड्रोक्सी एसिड, आपके फेस पे जो डेड स्किन हो जाते हैं उसका अगर डेड स्किन को हमें रिमूव करना है तो बीटा हाइड्रोक्सी एसिड इस्तेमाल किया जाता है, या यूँ कहें पराक्साइड इस्तेमाल किया जाता है, या यूँ कहें कि एच टू ओ टू इस्तेमाल किया जाता है, मतलब हाइड्रोजन पराक्साइड इस्तेमाल किया जाता है। हाइड्रोक्सी, बीटा हाइड्रोक्सी, आप ये, ये भी आंसर याद कर सकते हैं, बीटा हाइड्रो, बीटा हाइड्रोक्सी एसिड और पराक्साइड भी ध्यान रखना क्योंकि एग्जाम्स में लेके क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ओके, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर था। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। चैनल पे नए इसे सब्सक्राइब करना, लाइक करना, हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। ओके, मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching friend, thank you, bye bye, take cares. और हाँ, जो लोग नर्स जो पेट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे दूसरे चैनल्स पे जाकर वो पेट एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स दोनों जगह उसका लिंक मौजूद है। तो आप क्या करें, अगर पेट की तैयारी करना चाहते हैं हिंदी, इंग्लिश या GK GS जो भी पढ़ना चाहते हैं आप, वो सभी कोर्स आपको पढ़ाया जाता है हमारे दूसरे चैनल्स पर। तो आप जाके वहाँ पर विजिट कर सकते हैं या जो भी पढ़ना हो पढ़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन भी मिलता रहे समय समय पर। ओके, तो इसलिए जिन लोगों को पेट एग्जाम्स की तैयारी करना है तो वो जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं या देख सकते हैं। और वहाँ पर भी एक नर्सिंग का वीडियो डेली अपलोड किया जाता है। ओके, जो आपके रिविजन्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और वहाँ पर भी उन्हीं क्वेश्चनों का रिविजन्स करते हैं जो एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। ओके, ज़्यादा डिटेल्स वहाँ पर न कवर करते हुए भी क्वेश्चनों का क्विक रिविजन्स करते हैं, इसलिए आप स्पीच टेस्ट के माध्यम से आप उन्हें सॉल्व कर सकते हैं अगर स्पीच टेस्ट लगाना चाहते हैं। ओके, चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, thank you, bye bye, take care.